क्या आप एयर कंडीशनर का सही इस्तेमाल कर रहे हो? कहीं आप सेहत और पैसे की बर्बादी तो नहीं कर रहे? इन्हीं सवालों की देंगे हम जानकारी आज की इस वीडियो में। कुछ ऐसे टिप्स जिसके बारे में अगर आपको जानकारी हो तो आप सेहत और पैसा दोनों बचा सकते हो। तो आइए जानते हैं वो टिप्स जो इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड के एक इंजीनियर ने हमारे साथ SHARE किए हैं। हम सब जानते हैं कि गर्मियों का सीजन शुरू हो चुका है और ऑलमोस्ट हम सभी एयर कंडीशनर का यूज़ करते हैं। आइए एसी चलाने का सही तरीका सीखते हैं। एसी को हमेशा 26 से 28 डिग्री पर रखें और अगर आप चाहो तो पंखा चालू कर सकते हो, पर ज़्यादातर लोगों को 18 से 20 डिग्री पर एसी चलाने की आदत होती है और जब उनको ठंड लगती है तो वो अपनी बॉडी को एक कंबल से कवर कर लेते हैं। ऐसा करने से आपको डबल नुकसान होता है। पर क्या आप इस बारे में जानते हो? हमारे शरीर का तापमान 37 डिग्री सेल्सियस होता है और हमारी बॉडी 23 डिग्री से 39 डिग्री तक तापमान को आसानी से बर्दाश्त कर सकती है। जब आप 19, 20 या फिर 21 डिग्री पर एसी चलाते हो तो रूम का तापमान बॉडी के तापमान से बहुत कम हो जाता है।
ऐसा करने से बॉडी में हाइपोथर्मिया नामक प्रोसेस शुरू हो जाता है,
जिसकी वजह से ब्लड सर्कुलेशन पर इफेक्ट पड़ता है और बॉडी के कई हिस्सों में खून की सप्लाई रुक जाती है और लंबे समय के बाद गठिया, हार्ट अटैक आदि कई बीमारियां आपको हो सकती हैं। एसी चलाने से अक्सर पसीना नहीं आता, जिसकी वजह से बॉडी के जहरीले तत्व बाहर नहीं आ पाते और लंबे समय तक बॉडी में रहकर और कई बीमारियों को जन्म देते हैं। ये आपकी हेल्थ खराब करने के साथ साथ आपकी जेब से पैसा भी निकाल लेते हैं। अब हम जानते हैं कि एसी को कैसे चलाएं। एसी को 26 प्लस डिग्री पर चलाना सबसे बेहतर होता है और पंखे को 28 डिग्री पर चलाना सबसे बेहतर होता है। ऐसा करने से एक तो सेहत भी सही रहेगी और हम बहुत ज़्यादा बिजली बचा सकते हैं और ये बचत ग्लोबल वार्मिंग को कम करने में हेल्प करेगी। मान लीजिए आप 26 प्लस डिग्री पर एसी को चलाकर प्रतिदिन 5 यूनिट बिजली की बचत करते हैं। आप जैसे 10 लाख लोग और घरों को मिलाकर हम 5 मिलियन यूनिट बिजली बचा सकते हैं और ग्लोबली ये बचत प्रतिदिन करोड़ों यूनिट में हो सकती है। सो प्लीज़ आप इस जानकारी पर गौर कीजिए और एसी को 26 से 28 डिग्री के बीच में ही चलाएं और साथ में अपने शरीर और वातावरण को भी अच्छा रखें। अगर आपको हमारी आज की वीडियो अच्छी लगी तो इसको LIKE कीजिए, SHARE कीजिए और हमारे चैनल को कर लीजिए Subscribe.